लास्ट वीडियो में हमने स्टोक थ्योरम देखी थी, क्या स्टोक थ्योरम होती है, उसके पे बेस हमने दो क्वेश्चन करे थे लास्ट टू वीडियो में और उनको वेरीफाई कैसे करते हैं वो देखा था, वेरीफाई किया था। स्टोक थ्योरम बेसिकली क्या होती है, किसी भी लाइन integral को सरफेस integral में बदलने में हेल्प करती है। और हमारी अब की बार कौन सी थ्योरम है, gauss divergence theorem. और gauss divergence theorem का सबसे पहले फॉर्मूला क्या होता है वो देख लेते हैं। F cap dot N cap D S equal to triple integral divergence V D V. यानी कि ये सिंपली क्या करता है, डबल integral क्या होता है, सरफेस integral को बेसिकली ट्रिपल integral में और ट्रिपल integral को डबल integral में कन्वर्ट करने में हेल्प करती है कौन सी, gauss divergence theorem. अब सबसे पहले हम क्वेश्चन देख लेते हैं, evaluate F dot N D S, यानी कि हमें डबल इंटीग्रेशन को यहाँ पर क्या करना है, सोल्व करना है। जहाँ पे एफ हमें गिवन है X I cap minus Y J cap plus Z square minus one K cap, ठीक। एंड एस हमारा एक क्लोज सरफेस है जो कि जेड इक्वल टू वन से जेड इक्वल टू जीरो तक है, and cylinder X equal X square plus Y equal equal to four. Basically ये हमारा है क्या, ऐसे एक सिलेंड्रिकल सरफेस है जो कि z इक्वल टू जीरो से z इक्वल टू वन तक जेड एक्सिस पर है, और जिसकी यदि प्रोजेक्शन देखें या हम टू डी में उसका प्रोजेक्शन देखें तो वो एक सर्कल दिखता है हमेशा, एक सर्कल। किसी भी थ्री डी में किसी भी चीज़ का हमें यदि टू डी में प्रोजेक्शन पता करना है कि वो क्या होगा तो उसे सिंपल तरीका है, टू डी थ्री डी वाले सामान को उठाकर नीचे देख लें कि उसका प्रोजेक्शन क्या रहा है। जो भी उसका प्रोजेक्शन परछाई आ रही है वो उसका टू डी में शेप होती है। तो सिलेंडर की शेप क्या होती है यदि आप उठा के चेक करेंगे, एक सर्कल, यानी कि टू डी में हर एक सिलेंडर क्या दिखता है, एक सर्कल दिखता है। तो ये ये उस सर्कल की इक्वेशन है। Also verify Gauss divergence theorem. इसमें क्या बोला गया है बेसिकली यदि ब्रीफ में बताऊं, एक एफ वेक्टर गिवन है जो कि एक सिलेंड्रिकल सरफेस पर वो है define, z equal to zero to z equal to one है, और इसकी टू डी में जो इक्वेशन है वो क्या है, एक सर्कुलर है जो कि ये है। तो हमें वेरीफाई करना है gauss divergence theorem, यानी कि हमें सरफेस integral इक्वल दिखाना है ट्रिपल integral के, ठीक, वॉल्यूम integral के। और ये हमारा एक gauss divergence theorem इवेल्युएट भी लिखा हुआ है, यानी कि इसे सोल्व करना है। इसे सोल्व करने का मतलब क्या है, F dot N dot D S की वैल्यू इक्वल किसकी होती है, divergence of F dot D V. तो यदि हमें सोल्व करने को आए तो हम पे ऑप्शन है, चाहे हम इसके साथ कर लें चाहे हम इसके साथ, दोनों की वैल्यू सेम आएगी। और यदि हमें वेरीफाई करने को आए, यानी कि हमें लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों को सोल्व करना होगा और उसे इक्वल दिखाना होगा। तो मैंने इसमें दोनों क्वेश्चन लिए हैं, इवैल्यूएट वाले भी और वेरीफाई वाले भी। इवेल्युएट का मतलब क्या है कि हमें जो ईजी लगे वो कर लें, तो हम डाइवर्जेंस ऑफ एफ निकालना ईजी होता है। बेसिकली होता क्या है divergence of F, del dot F, यानी कि डेल जो होता है I del by del X, J del by del Y plus K del by del Z का डॉट प्रोडक्ट कर देना है एफ के साथ। एफ क्या है, X I cap minus Y J cap plus Z square minus one K cap. तो इसके साथ इसका डॉट प्रोडक्ट करेंगे तो आई का आई के साथ होगा, तो डेल बाई डेल एक्स हमारा क्या आ जाएगा वन, एक्स के रेस्पेक्ट में होगा। सिमिलर सिम सिमिलरली जे का जे के साथ होगा तो इसका हमारा जीरो आ जाएगा, क्योंकि ये यहाँ पर वाई है, वाई है ना, यहाँ पर फोर नहीं है। तो इसका वाई के रेस्पेक्ट में करेंगे तो ये भी वाई के रेस्पेक्ट में क्या आ जाएगा वन, और जे डॉट जे हमारा वन हो जाएगा तो ये आ जाएगा माइनस वन। और के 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 रेस्पेक्ट के डॉट के करेंगे तो इसका जेड का आ जाएगा टू जेड। तो बेसिकली वन माइनस वन आपस में कैंसिल हो जाएंगे और बचेगा टू जेड। इसका ट्रिपल integral हो जाएगा ओवर द डी वी, और डी वी को हम क्या लिख सकते हैं, डी एक्स, डी वाई और डी जेड। तो यहाँ से हम जेड की लिमिट, एक्स की लिमिट और वाई की लिमिट फाइंड आउट करेंगे। जेड की लिमिट हमें गिवन है z equal to zero to z equal to one. यहाँ पे हम देख भी सकते हैं किस तरीके से ये हमारा सिलेंडर है जो कि जेड इक्वल टू जीरो से स्टार्ट हो रहा है, z equal to one length का है, ठीक। तो जेड की लिमिट क्या हो गई, जीरो टू वन। यहाँ पे हम ये भी कह सकते हैं जेड के पैरेलल हम क्या खींच लेंगे, एक पोल खींच लेंगे, और वो पोल जो सबसे नीचे स्ट्रिप जो कट कर रही होगी वो जेड की लोअर लिमिट, सबसे ऊपर जहाँ कट कर रही होगी upper limit. Z equal to zero पर सबसे पहले कट करेगी तो लोअर लिमिट जीरो, और जेड इक्वल टू वन पर सबसे बाद में कट करेगी तो जेड इक्वल टू वन हमारी इसकी अपर लिमिट हो गई। अब हम इसकी निकालेंगे एक्स और वाई की लिमिट, और एक्स वाई की लिमिट निकालने के लिए इसका एक्स वाई प्लेन में प्रोजेक्शन देखेंगे। और एक्स वाई प्लेन की यदि मैं बात करूँ तो यहाँ पे गिवन है एक्स वाई प्लेन में सिलेंडर एक क्या होता है, सर्कल। तो सर्कल की तरफ हम जाएंगे और सर्कल की इक्वेशन क्या है, x square plus y square equal to four, यानी कि इसकी रेडियस क्या है टू, तो ये टू कोमा जीरो हो जाएगा, ये माइनस टू कोमा जीरो हो जाएगा, ठीक। तो एक्स की वैल्यू कहाँ से कहाँ वेरी कर रही है, माइनस टू से टू, तो एक लिमिट तो हम एक्सिस पे ले लेते हैं जब हम डबल इंटीग्रेशन सोल्व करते हैं, और दूसरी लिमिट के पैरेलल हम एक स्ट्रिप ड्रॉ कर लेते हैं। तो एक्स की लिमिट ले लेंगे एक्सिस पर, तो एक्स की लिमिट क्या हो जाएगी माइनस टू से टू, तो एक्स की लिमिट तो हो गई है। अब वाई की लिमिट कैसे फाइंड आउट करेंगे, वाई के पैरेलल एक स्ट्रिप ड्रॉ कर लेंगे। तो जैसे वाई के पैरेलल एक स्ट्रिप ड्रॉ करेंगे तो ये हमारी सबसे नीचे कहाँ कट कर रही होगी, minus under root four minus x square पर, और सबसे ऊपर फोर माइनस एक्स स्क्वायर के प्लस अंडर रूट पर, यहाँ पे माइनस होगा यहाँ प्लस होगा, ये हमारी इसकी वैल्यू हो गई। अब ये कैसा आया, क्योंकि हमारी ये पूरा सर्कल की इक्वेशन क्या है, x square plus y square equal to four, तो यहाँ से सिंपली हम वाई की वैल्यू निकालेंगे तो क्या आएगी, four minus x square plus minus, तो यही हमारा है, माइनस वाला नीचे कट करेगा प्लस वाला ऊपर, तो यहाँ से हमने एक्स वाई जेड की वैल्यू निकाल ली, ठीक। तो सबसे पहले अब हम जेड के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेशन करेंगे। हालांकि हम जितने ज़्यादा वेरिएबल उतना पहले इंटीग्रेशन करते हैं, पर वो जब करते हैं जब हमारी केवल एक ही लिमिट कांस्टेंट हो। यहाँ पे दो लिमिट कांस्टेंट है तो दोनों में से एक लिमिट का वेरिएबल को हमें सबसे पहले कैंसिल करना होगा। तो सबसे पहले हम जेड के रेस्पेक्ट में कर लेंगे, तो टू जेड का क्या हो जाएगा, z square upon two, two से टू कैंसिल हो जाएगा, और जेड की लिमिट क्या है जीरो टू वन, तो जेड स्क्वायर की वैल्यू जैसे हम लिमिट पुट करेंगे जीरो टू वन तो वो वैल्यू आ जाएगी वन। तो इसका integral क्या बचेगा, माइनस टू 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 हमारी एक्स की limit, under root four minus x square minus वाला और under root four minus x square plus वाली लिमिट हो जाएगी डी वाई की, और अंदर बचेगा डी वाई डी एक्स। और कभी भी अंदर डी वाई और डी एक्स खाली बचाओ और एफ एक्स वाई की वैल्यू वन हो तो ये हमारा किसे दिखा दिखाता है, एरिया फंक्शन को। एरिया फंक्शन मतलब जो भी हमें सरफेस गिवन है उसका एरिया। सरफेस हमें यहाँ पे क्या गिवन है, एक हमारा सर्कल टू डी में तो हमारा एक सिलेंडर क्या दिखेगा, सर्कल ही तो दिखेगा, और सर्कल का एरिया क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. आर की वैल्यू क्या है यहाँ पर टू, यहाँ से निकाल सकते हैं हम, सेंटर जीरो जीरो है, आर क्या है टू का स्क्वायर यानी कि टू, तो आर की वैल्यू क्या हो गई हमारी टू, यानी कि टू का स्क्वायर यानी कि ये क्या आ जाएगा फोर पाई। तो यानी कि हमारी divergence of F D V की वैल्यू क्या आ गई फोर पाई। अब क्योंकि हमें वेरीफाई करनी है gauss divergence theorem, इसका मतलब हमें क्या करना होगा, सिंपली यहाँ पर इसके लेफ्ट हैंड साइड वाले को भी प्रूफ करना होगा, यानी कि F vector dot N D S equal to क्या होना चाहिए फोर पाई। तो इसके लिए सिंपली हम क्या करेंगे, इसे हम अब हम सबसे पहले इरेज कर लेते हैं जो सब कुछ हमने करा है, जिससे हमें क्लियर दिखाई दे सके।
अब हम आते हैं सरफेस पर। तो यहाँ पर ये सिलेंड्रिकल है, हमारा जो गिवन सरफेस है सिलेंड्रिकल में इसमें इसके कितने सरफेस हो सकते हैं, एक तो हमारा एस वन सरफेस ये होगा, एस टू सरफेस ऊपर वाला होगा, एस थ्री सरफेस ये, ठीक। तो इसके तीनों सरफेस की अलग अलग इक्वेशन बनाएंगे, जैसे कि हमने पहले भी किया है डबल इंटीग्रेशन में कह लें या सरफेस integral में कह लें। तो सर, सबसे पहले सरफेस एस वन के रेस्पेक्ट में हम वैल्यू निकालेंगे। सरफेस एस वन कहाँ है, जहाँ Z equal surface S one पर जेड की वैल्यू क्या है, जीरो। अब क्योंकि यह हमारा क्लोज सरफेस है और क्लोज सरफेस में जब भी हम सरफेस integral निकालते हैं तो एन कैप की वैल्यू कैसे आती है, स्क्रू लो से। तो ये हमारा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन है, डायरेक्शन हमेशा याद रखना हम एंटी क्लॉकवाइज ही लेते हैं। तो जैसे हम एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हम क्या करेंगे, सिंपली स्क्रू को इस तरीके से घुमाएंगे तो वो क्या आएगा, बाहर की तरफ आएगा, या हम कह दें सिलेंडर के नीचे की तरफ से हम घुमा रहे हैं तो अंदर की तरफ नीचे की तरफ आएगा, क्योंकि ये नीचे की तरफ आएगा, ऊपर तो जेड है तो यानी कि ऊपर प्लस जेड है तो नीचे क्या होगा, माइनस जेड, और माइनस जेड के रेस्पेक्ट में हमारा यूनिट वेक्टर क्या होता है, माइनस के कैप, तो यानी कि इसका जो एन कैप की डायरेक्शन हो जाएगी क्या हो जाएगी, माइनस के कैप हो जाएगी। ये मैंने लास्ट क्वेश्चन में भी समझाया था कैसे लेते हैं जब हमारी क्लोज सरफेस हो और कैसे लेते हैं जब हमारी सरफेस की इक्वेशन गिवन हो। सिमिलरली एस टू की बात करें, यहाँ पे एन कैप की वैल्यू मिल गई, और जब भी हमारी सरफेस क्लोज होती है, चलो इसी की बात करते हैं पहले, जब भी हमारी सरफेस क्लोज होती है वहाँ पे डी एस की वैल्यू किस कहाँ से आती है, जो भी हमें प्लेन गिवन है। यहाँ पे प्लेन क्या है, एक्स वाई प्लेन है, तो डी एस की वैल्यू क्या आ जाएगी, D x into D Y, ठीक। अब सरफेस एस टू की बात करेंगे। एस टू को सोल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमारा फॉर्मूला क्या होता है, F dot N cap D S, N vector की वैल्यू निकालेंगे। एन वेक्टर निकालने के लिए इसका डायरेक्शन क्या होगी हमारी, इस तरीके से होगी, एंटी क्लॉकवाइज ही लेते हैं। तो जैसे हम इसे घुमाएंगे स्क्रू को तो ये हमारा स्क्रू क्या आएगा, बाहर की तरफ, और सिलेंडर का ये कौन सा पार्ट है, ऊपर वाला पार्ट, यानी कि ऊपर की तरफ आएगा, यानी कि जेड एक्सिस की तरफ, और जेड एक्सिस के अलोंग हमारे यूनिट वेक्टर क्या होता है, के कैप, तो इसके एन वेक्टर की वैल्यू क्या हो जाएगी, के कैप हो जाएगी, और डी एस की वैल्यू हम निकाल लेंगे, ठीक। और सरफेस एस थ्री हमारा क्या है, यहाँ पर एक सिलेंडर, सिलेंडर किस फॉर्म का होता है, ये सरफेस को ऐसे लाइन के थ्रू मत देखना, सर्कुलर, सर्कुलर की हमारी इक्वेशन भी गिवन है, और मैंने बोला था जब भी किसी सरफेस की हमें इक्वेशन गिवन हो उस केस में हम क्या करते हैं, उसके ग्रेडियंट की हेल्प से एन कैप की वैल्यू निकालते हैं, यानी कि इसका एन वेक्टर कहाँ से निकलेगा, ग्रेडियंट की हेल्प से निकलेगा। तो इसका एन वेक्टर निकालेंगे सरफेस एस थ्री का। एन वेक्टर निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इसके ग्रेडियंट की वैल्यू निकालेंगे। इसके ग्रेडियंट की वैल्यू क्या आएगी, ग्रेडियंट क्या होता है हमारा, डेल फाई, डेल फाई मतलब I cap del by del x, phi, phi के अंदर distribute J cap del by del y into phi, K cap नहीं लेंगे क्योंकि ये टू बी टू डी में है, ठीक। तो यानी कि फाई का डिफरेंशिएशन एक्स के रेस्पेक्ट में करेंगे, फाई क्या है, ये हमारी सरफेस गिवन है, तो क्या आ जाएगा two x I cap, Y के रेस्पेक्ट में करेंगे टू वाई जे कैप, और इसका क्या हो जाएगा जीरो। तो ये हमारा सरफेस ग्रेडियंट क्या आ गया, टू एक्स आई पे I cap plus two y J cap, ठीक। अब क्योंकि हमें क्या निकालना है, ये आया हमारा एन वेक्टर और हमें निकालना है एन कैप, तो इसके डिटर्मिनेंट से डिवाइड कर देंगे। इसके डिटर्मिनेंट से डिवाइड करने के लिए हम क्या करेंगे, टू एक्स का होल स्क्वायर कर देंगे और टू वाई का भी होल स्क्वायर कर देंगे, तो ये आ जाएगा four x square four y square, four को बाहर लेंगे तो क्या आ जाएगा टू, और ऊपर भी टू कॉमन आ रहा है, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, a under root x square plus y square, और एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर की वैल्यू क्या है हमारी यहाँ पर, फोर, तो यहाँ पर इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, अंडर रूट फोर यानी कि टू, तो ये एन कैप हमारा क्या आ जाएगा, X I cap plus Y J cap upon यहाँ पर टू आएगा, ठीक। तो इसके केस में एन कैप हमारा आ जाएगा ये। अब बात करते हैं किसकी, इसके केस में हमारा डी एस क्या होगा, डी एक्स डी वाई बन जाएगा, ठीक। तो ये हम नेक्स्ट पेज पर देखते हैं इसका सोल्यूशन। तो सरफेस एस वन के रेस्पेक्ट में हमारा वो एन वेक्टर क्या आया था, माइनस का के कैप, और ये आ गया था हमारा डी एक्स डी वाई, क्योंकि हमारा प्लेन क्या है, एक्स वाई प्लेन है, और हमारा सरफेस क्या था, एस वन क्लोज सरफेस था, क्लोज सरफेस हो तो हम कैसे लेते हैं, केवल डी एस की value D x D Y रह जाती है। और एफ वेक्टर की वैल्यू क्या थी, X I cap plus minus Y J cap plus Z square K cap, इसका डॉट प्रोडक्ट किसके साथ कर देंगे, एन कैप के साथ, यानी कि माइनस के कैप। और डॉट प्रोडक्ट में क्या होता है, आई का आई के साथ होता है, जे का जे के साथ और के का के के साथ, यानी कि के का के के साथ होगा तो यानी कि केवल इसका भी जीरो हो जाएगा, इसका भी जीरो हो जाएगा, इसका क्या आ जाएगा Z square minus one K cap, और के कैप की के कैप से होगी तो ये आ जाएगा हमारा सिंपली माइनस का जेड स्क्वायर माइनस वन, ठीक। पर हमारा क्योंकि प्लेन एक्स वाई एक्स वाई है और एक्स वाई प्लेन में जेड की वैल्यू क्या होती है जीरो, तो यहाँ से जीरो पुट कर लेंगे तो ये केवल बचेगा माइनस वन और के कैप के कैप हमारा वन हो जाएगा, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी माइनस का डी एक्स डी वाई। अब क्योंकि डी एक्स डी वाई क्या होता है हमारा, यदि एफ एक्स की वैल्यू वन है, एरिया फंक्शन, एरिया किसका, जो भी गिवन सरफेस है, और सरफेस हमें क्या गिवन थी, X square plus Y square equal to four two D में, तो हमारा ये क्या है, एक सर्कल है, सर्कल का एरिया क्या होता है पाई आर स्क्वायर, माइनस ये बाहर का यूज हो रहा है पाई आर की वैल्यू क्या है यहाँ पर टू का स्क्वायर, जब भी तो फोर आया, तो यानी कि ये क्या हो जाएगा माइनस का फोर पाई। तो ये तो हमारी सरफेस एस वन की वैल्यू आई। सरफेस एस टू की बात करें तो वहाँ पर हमारी जेड की वैल्यू क्या होगी वन, कैसे, सरफेस एस टू क्या है यहाँ पर, और यहाँ पर जेड की वैल्यू सरफेस एस वन में तो जेड की वैल्यू क्या है जीरो, और सरफेस एस टू में जेड की वैल्यू क्या है वन, तो यहाँ से ये वैल्यू पुट कर लेंगे, जेड इक्वल टू वन हो जाएगा सरफेस एस टू में। और एन कैप क्या आया था, जैसे हमने चेक किया था वो जेड की तरफ आ रहा था, वो के कैप, तो एन वेक्टर के कैप आ गया और हमारा डी एस हो जाएगा डी एक्स डी वाई। तो ये हमारी एफ वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट हो गया एन कैप के साथ D X D Y, N cap के साथ डॉट प्रोडक्ट होगा, ये दोनों तो जीरो हो जाएंगे क्योंकि के का के के साथ होगा, और जेड की वैल्यू क्या है हमारी वन, तो यहाँ पे क्या है जेड स्क्वायर माइनस वन है, तो वन माइनस वन क्या हो जाएगा जीरो, तो यानी कि इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी zero D X D Y equal to zero. तो सरफेस एस टू के रेस्पेक्ट में हमारा क्या आ गया surface integral zero. Surface S three की बात करेंगे, एस थ्री हमारा क्या था, हमारा यहाँ पे सिलेंडर में एक सर्कल की फॉर्म में, जिसका हमारा सरफेस की इक्वेशन भी गिवन थी, तो इसकी हमने ग्रेडियंट की हेल्प से एन कैप की वैल्यू निकाली थी X I cap plus Y J cap, ठीक। तो हम यहाँ से सरफेस एस थ्री की एफ की वैल्यू क्या है X I cap minus Y J cap plus Z square minus one K cap, इसका डॉट प्रोडक्ट कर देंगे एन के साथ X I cap plus Y J cap into D X D Y. अब यहाँ पे ये भी बोल सकते हैं हम कि एन का डॉट प्रोडक्ट हमने के के साथ क्यों नहीं करा, क्योंकि डी एक्स डी वाई हमारा क्या होता है Basically d x d y आता है तो नीचे हमारा क्या आता है, के कैप, क्योंकि इसके रेस्पेक्ट में परपेंडिकुलर वेक्टर जेड होता है, जेड के अलोंग के। पर यहाँ पे एन वेक्टर में हमारा ध्यान से देखें तो के कंपोनेंट नहीं है, तो ये जीरो बन के इन्फिनिटी बन जाएगा, इस वजह से यहाँ पर ये वाला रूल अप्लाई नहीं करेंगे। अब बात आते हैं इसके डॉट प्रोडक्ट की, तो आई का आई के साथ होगा और जे का जे के साथ। तो आई का क्या होगा, एक्स का एक्स स्क्वायर हो जाएगा, वाई का माइनस का वाई स्क्वायर हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा वाई स्क्वायर, और जेड का जीरो हो जाएगा क्योंकि के कंपोनेंट है नहीं, तो जीरो डॉट के हमारा जीरो हो जाएगा, जैसे पहले हमारा आई और जे हो रहा था। ठीक, तो ये हमारा बनके double integration x square minus y square d x d y बनकर आ जाएगा। ठीक, अब यहाँ से हमारी जो, अब यहाँ से हम इसे सोल्व करने का दो तरीके हैं, या तो हम सर्कल से हम क्या करें, ये सर्कल ड्रॉ करें, ठीक, और सर्कल पे हमारा ये कोऑर्डिनेट क्या होगा, क्योंकि हमारी रेडियस क्या है टू, टू कोमा जीरो और माइनस टू कोमा जीरो, यानी कि इस सर्कल पे एक तो हम वैल्यू लें एक्सिस पर वैल्यू, जो कि एक्स की वैल्यू हो जाएगी माइनस टू से टू, और दूसरी हम वाई की लिमिट स्ट्रिप की हेल्प से निकालते हैं, तो स्ट्रिप सबसे नीचे कहाँ कट कर रही होगी, फोर माइनस एक्स स्क्वायर पर माइनस वाले, और under four plus x square पर। एक तो वो तरीका है, उससे हमारा क्वेश्चन थोड़ा लंबा हो जाएगा, तो इसे शॉर्ट करने के लिए हम क्या इसके पोलर कोऑर्डिनेट को यूज़ कर लेंगे। तो सबसे पहले मैं इसे इरेज कर लेता हूँ जिससे कंफ्यूजन ना हो। तो ये तो मैंने आपको इसका एक तरीका बता दिया जो आप सोल्व करके देख सकते हैं। अब दूसरे तरीका भी बता देता हूँ जिससे आप कुछ नया सीखें। तो x इक्वल टू हमारा क्या होता है, आर कोस थीटा। जब भी हमारा सर्कल होता है तो आर की वैल्यू क्या है टू, तो यानी कि two cos theta. Y equal to क्या होता है, आर साइन थीटा। आर की वैल्यू क्या है टू, तो टू साइन थीटा। और यहीं से डी एक्स और डी वाई की वैल्यू निकाल लेंगे, तो डी एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, माइनस का टू साइन थीटा, और डी वाई की वैल्यू क्या आ जाएगी, माइनस टू कोस थीटा। या हम ये बोलते हैं डी आर की वैल्यू यहाँ से x equal to r cos theta, y equal to r sine theta, तो डी एक्स डी वाई की वैल्यू हमारी जैकोबियन से आती है r d r d theta, जहाँ पे आर की वैल्यू क्या होगी, माइनस टू से टू, रेडियस हमारी क्या है जीरो से टू, सॉरी रेडियस हमारी क्या है जीरो से टू की तरफ जा रही है, माइनस टू से टू नहीं होगी, एक्स एक्सिस की नहीं, रेडियस की वैल्यू पूछे। आर क्या रेडियस, रेडियस की वैल्यू कहाँ तक जा रही है, जीरो से तो स्टार्ट होती है रेडियस, और रेडियस की वैल्यू क्या है टू, तो आर की वैल्यू जीरो टू टू आ जाएगी। थीटा कहाँ से जाएगा, हमारा सर्कल में थीटा जीरो से स्टार्ट होता है, पूरा एक चक्कर लेता है, यानी कि टू पाई तक जाता है, तो theta zero to two pi आ जाएगा। इस तरीके से अब हम इसका इंटीग्रेशन कर लेंगे। सबसे पहले दोनों लिमिट कांस्टेंट है तो किसी के रेस्पेक्ट में पहले कर सकते हैं, तो हम सबसे पहले किसके रेस्पेक्ट में कर लेंगे, आर के रेस्पेक्ट में कर लेंगे, जिससे हमारा एक कांस्टेंट हट जाए। तो आर का क्या आ जाएगा, आर स्क्वायर अपॉन टू, ऊपर वाली लिमिट पुट करेंगे four minus zero upon two आ जाएगा, यानी कि टू आ जाएगा, तो टू को हम बाहर ले लेंगे, ठीक। और इसका आ जाएगा cos square theta minus sine square theta, हमारा क्या होता है कोस टू थीटा, ये हमारा कोस टू थीटा का फॉर्मूला होता है, into d theta d r हमारा आ जाएगा, ठीक। यहाँ से हमने आर के यहाँ से सोल्व किया है, मैंने पहले बता दिया था, तो आर की जगह आर स्क्वायर अपॉन टू आ जाएगा, तो इंटू टू बाहर आ गया, जो जैसे कि अभी हमने सोल्व किया था। अब थीटा के रेस्पेक्ट में करेंगे तो कोस टू थीटा का क्या आ जाएगा, sine two theta upon two, ठीक, और जीरो टू टू पाई। और यहाँ पे भी साइन टू थीटा की साइन की वैल्यू एन पाई पे सब पे क्या होती है जीरो, तो चाहे हम साइन पाई की बात करें, फोर पाई एट पाई किसी की भी बात करें, वैल्यू क्या आएगी जीरो, तो यानी कि यहाँ पे क्या आएगा फोर पाई तो जीरो हो जाएगा। और साइन लोअर लिमिट की बात करें, साइन जीरो क्या होता है जीरो, तो ये पूरे की वैल्यू क्या आ जाएगी जीरो। तो यहाँ से हमारी तीन सरफेस बन के आई, एक सरफेस की वैल्यू क्या आई फोर पाई, दूसरे सरफेस की वैल्यू जीरो, तीसरी सरफेस की वैल्यू भी क्या आई जीरो। तो इस तरीके से हम यदि टोटल इसका सरफेस integral निकालेंगे, इन तीनों को ऐड कर देंगे तो हमारा टोटल वैल्यू क्या आ जाएगी फोर पाई। और हमारी वॉल्यूम integral से वैल्यू क्या आई थी हमारी यहाँ पर, जो हमने निकाली थी फोर पाई, यानी कि हमारा gauss divergence theorem वेरीफाई हो गया कि हमारे जो लेफ्ट हैंड वैल्यू है F dot n cap D S की वैल्यू भी फोर पाई है और डाइवर्जेंस एफ डी वी की वैल्यू भी फोर पाई है। इसका मतलब हमने gauss divergence theorem को वेरीफाई कर लिया। यहाँ पे बस ध्यान इसी बात का देना है, डाइवर्जेंस निकाल लोगे आप इजीली, सब कुछ कर लोगे। ये एन कैप को कैसे डिसाइड करें, इसका मैंने सिंपल तरीका बता रखा है। यदि आपको सरफेस की इक्वेशन गिवन हो तो ग्रेडियंट की हेल्प से निकाल लो, और यदि आपको एक क्लोज कर्व गिवन हो तो वहाँ पर आपको क्या करना है, एक स्क्रू लो को लगाना है, क्योंकि हमारा डायरेक्शन एंटी क्लॉकवाइज लेते हैं जनरली, तो स्क्रू को एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है, वो जिधर की तरफ भी मूव कर रहा है वो एन कैप की डायरेक्शन हो जाती है। तो इस तरीके से हम gauss divergence theorem को वेरीफाई करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम gauss divergence theorem पे सेकंड क्वेश्चन देखेंगे।